दृष्टि दोष वाले Topic को हम अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। इसमें देखिए उत्तल और अवतल लेंस का उपयोग किया जाता है, पर कब कब किया जाता है ये थोड़ा सा हमको कंफ्यूजन होता है, तो इस कंफ्यूजन को भी हम क्लियर कर लेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पर दो वर्ड है हमारे पास में, एक है निकट और एक है दूर। कौन सा देखिए शब्द बड़ा है, निकट बड़ा है कि दूर बड़ा है? निकट बड़ा है। और देखिए कौन सा अक्षर लेंस में बड़ा है, अवतल लेंस बड़ा है कि उत्तल लेंस बड़ा है? अवतल। चार अक्षर इसमें आ रहे हैं, मतलब निकट दृष्टि दोष में अवतल लेंस का उपयोग किया जाएगा। क्लियर। दूर जो है ये शब्द छोटा है, इसीलिए यहाँ पर छोटा लेंस, मतलब कहने का मतलब है उत्तल लेंस। यहाँ पर तीन अक्षर आ रहे हैं, उत्तल में तीन अक्षर आ रहे हैं, अवतल में देखिए कितने अक्षर आए थे, चार अक्षर आए थे। तो ये शब्द बड़ा है तो बड़े शब्द से रिलेट करेगा, निकट बड़ा है, अवतल बड़ा है, तो आपस में देखिए कनेक्ट हो जाएंगे। दूर छोटा है और उत्तल छोटा है तो ये आपस में कनेक्ट हो जाएंगे। इस तरीके से देखिए बड़ी आसानी से आप आंसर जो है एग्जाम में लगा लोगे।